हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम बात करेंगे इश्यू ऑफ डिबेंचर। मैंने लास्ट नाइट एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर आप आठ के आठ टॉपिक कर लो तो आप अच्छे नंबर से पास हो सकते हो एग्जामिनेशन में। Accountancy में पास होना बड़ी बात नहीं है, लेकिन बच्चों की काफी रिक्वेस्ट आई कि सर टॉपिक्स को एक एक करके एक्सप्लेन कर दीजिए। तो मैं आपको आज एक टॉपिक एक्सप्लेन करूंगा जो आपको थ्री टू फोर मार्क्स देगा, पक्का आपको तीन से चार नंबर यहाँ मिल जाएंगे। लेकिन उसके लिए आप मेरी बात मानो अच्छे से, अगर लास्ट तक एंड तक आपको समझ में ना आए तो वीडियो डिसलाइक कर देना आप, अगर समझ में आए आपको तो वीडियो आप लाइक कर देना, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं जैसा आपको बता रहा हूं वैसा कर लो, एक नोटबुक ले लो फटाफट, और जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ क्लास की तरह, आप जैसे क्लास में पढ़ते हो उसी तरीके से पढ़ना, तभी समझ आएगा। क्वेश्चन भी बनाएंगे अभी और अपनी किताब के क्वेश्चन बना लेना आप, आपको देखना सारा कुछ अच्छे से टॉपिक क्लियर हो जाएगा। ये मेरी गारंटी है इस बात की, वीडियो एंड तक देखना, उसके बाद ही कोई डिसीजन लेना, ओके। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको कि जो डिबेंचर से होता क्या है, कोई भी कंपनी अगर पब्लिक से उधार लेती है तो बदले में उनको एक डॉक्यूमेंट इशू करती है। जिस डॉक्यूमेंट्स को हम लोग क्या बोलते हैं, डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल, यानी कि डिबेंचर। तो यानी कि अगर मैं कंपनी हूं, मुझे आम जनता से उधार लेना है, तो मैं जिनसे उधार लेता हूं मैं उनको एक पेपर इशू करता हूं, that is called debenture, that is called debenture या बॉन्ड। और उस डिबेंचर पे एक फिक्स परसेंट का इंटरेस्ट भी होता है, जैसे नौ परसेंट डिबेंचर, दस, आपने देखा होगा nine percent debenture, ten percent debenture, fifteen percent debenture, तो उसको हम लोग डिबेंचर्स बोलते हैं, ठीक है। अब सर लोन और डिबेंचर में क्या अंतर होता है? वैसे डिबेंचर तो लॉन्ग टर्म लायबिलिटी है, लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स के अंदर आता है डिबेंचर्स, लेकिन डिबेंचर लोन में डिफरेंस क्या है? लोन क्या होता है कि आपको ए के पास जाना है, ए देगा या नहीं देगा, बी के पास जाना है, बी देगा नहीं देगा। अभी हमने एक डिबेंचर की कीमत रख ली फेस वैल्यू हंड्रेड रुपीज, जिसको हमको सौ रुपए उधार देना है वो हमें एक डिबेंचर लेगा हमसे और सौ रुपए देगा, जिसको एक लाख देने हैं वो हमसे हजार डिबेंचर खरीदेगा और हमको एक लाख रुपए देगा, और हम उसको हर साल एक लाख पे उसको इंटरेस्ट देते चले जाएंगे, और साल के एंड में हम उनका मतलब तीन साल, चार साल, पांच साल का टर्म खत्म होने के बाद हम एंड में उनको उनका पैसा भी लौटा देंगे। तो उसको बोलते हैं रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर। यानी कि अगर डिबेंचर इश्यू होता है तो डिबेंचर रिडीम होगा ही होगा। issue of debenture का मतलब पब्लिक से पैसे लेना, पब्लिक को डिबेंचर इश्यू करके, और रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर का मतलब होता है उनका पैसा उनको लौटा देना, रीपेमेंट कर देना, ठीक है। तो चलो, तो सबसे पहले हम लोग issue of debenture की अच्छे से बात कर लेते हैं। अगर कंपनी डिबेंचर इशू करती है तो कंपनी डिबेंचर पार पे भी इशू कर सकती है, प्रीमियम पे भी इशू कर सकती है और डिस्काउंट पे भी इशू कर सकती है। पार पे इशू करने का मतलब क्या है कि अगर डिबेंचर की फेस वैल्यू हंड्रेड है तो कंपनी इशू भी हंड्रेड में ही करती है, जबकि प्रीमियम पे इशू करने का मतलब है डिबेंचर की फेस वैल्यू हंड्रेड है लेकिन कंपनी उसको इशू करती है एक सौ बीस रुपए में, हंड्रेड प्लस ट्वेंटी। और डिस्काउंट में इशू करने का मतलब है कंपनी के डिबेंचर सौ रुपए के हैं लेकिन कंपनी उसको सौ रुपए से कम में इशू करती है, यानी कि नाइंटी में, हंड्रेड माइनस टेन। ये डिस्काउंट की कोई भी लिमिट नहीं होती, डिस्काउंट ये दस रुपए का भी हो सकता है, बीस रुपए का भी हो सकता है, तीस रुपए का भी हो सकता है। तो डिस्काउंट कितने का भी हो सकता है इसके अंदर। तो हम एंट्री पास करते हैं। अगर हम डिबेंचर पार पे इशू करते हैं तो एंट्री क्या होती है, bank account debit to debenture application account और debenture application account debit to percentage debenture account. ध्यान रखना, डिबेंचर को पार पे इशू करने की एंट्री क्या होती है, बैंक अकाउंट, कॉपी पे लिख लेना, इसको अच्छे से लर्न कर लेना और नरेशन भी डालना अपने, being application money receive, being debentures are allotted, इस तरीके से। अगर कोई बच्चा चाहे, अगर खाली एप्लीकेशन एक ही किस्त है, मान लो एप्लीकेशन सौ रुपए की, तो उसे एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट भी लिख सकता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो एक ही बात है। खाली एप्लीकेशन लिखते हो तो भी ठीक है, एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट लिखते हो तो भी ठीक है। तो पहले एंट्री बताओ क्या है, bank account debit to sorry debenture application, debenture application account debit to percentage debenture account. और परसेंटेज डिबेंचर के अंदर हमेशा क्या आता है, फेस वैल्यू आता है। ओके, तो ये इशू की होगी पार की एंट्री। अब हम प्रीमियम की एंट्री देख लेते हैं। अगर हम इशू प्रीमियम पे कर रहे हैं तो एंट्री होगी bank account debit to debenture application, debenture application account debit to percentage debenture to securities premium reserve. आप सबको पता है कि जो एसपीआर होता है, प्रीमियम का अमाउंट हम एक्स्ट्रा जो ले रहे हैं debentures पे, कंपनी का रेपुटेशन ज्यादा है, रिजर्व ज्यादा है कंपनी के पास, तो कंपनी एक्स्ट्रा अमाउंट लेती है प्रीमियम पे, that is called securities premium reserve. Securities premium reserve को समझने के लिए मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूं आपके रियल लाइफ का। आपके घर के आसपास कोई जमीन है, अगर उसे दस लाख की खरीदी गई है तो वो दस लाख का नहीं बेचेगा ना, वो चार पांच साल उसे पंद्रह लाख का बेचेगा, तो पांच लाख का एक्स्ट्रा अमाउंट वो ले रहा है, that is called securities premium reserve. क्यों ले रहा है पांच लाख का एक्स्ट्रा अमाउंट? क्योंकि जब उसने जमीन खरीदी थी तब उसके पास, अ, सड़क नहीं थी अच्छी, बिजली व्यवस्था नहीं थी, अ, स्कूल हॉस्पिटल नहीं थे आसपास, अब सारी चीजें हैं, तो वो इसलिए एक्स्ट्रा अमाउंट वो अपने जमीन का चार्ज करता है, that is called securities premium reserve. Okay, तो अगर आप देखो एप्लीकेशन की, अ, जो सॉरी पार की और प्रीमियम की एंट्री, तो इन दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, bank to application, bank to application same है, debenture application to percent debenture यहां भी सेम है, debenture application to percentage debenture, लेकिन यहां पे सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व क्या आ गया, क्रेडिट आ गया, बस इतना ही डिफरेंस है कि कंपनी एक्स्ट्रा अमाउंट ले रही है, फायदा है, और फायदा क्या होता है, क्रेडिट होता है। अब हम डिस्काउंट का देख लेते हैं। डिस्काउंट की एंट्री भी सेम है, पहली entry bank account debit, debit to debenture application, पैसा मिल गया, फिर debenture application to percent debenture, but यहाँ discount on issue of debenture क्या हो गया, डेबिट हो गया, क्योंकि डिस्काउंट घाटा है तो दस रुपए से डेबिट हो जाएगा। अगर मैं अमाउंट की बात करूं यहाँ पे समझाने के लिए, तो बैंक टू डिबेंचर अगर पार पे इशू हो रहा है तो यहाँ भी हंड्रेड आ गया, अगर पार पे इशू हो रहा है तो हम अमाउंट देख लेते हैं इसका, अगर पार पे इशू हो रहा है तो यहाँ भी हंड्रेड आ गया, यहाँ भी हंड्रेड, यहाँ भी हंड्रेड, यहाँ भी हंड्रेड, मान लेते हैं एक ही डिबेंचर है। अगर लेकिन प्रीमियम पे इशू हो रहा है तो यहाँ पर आपको एक सौ बीस रुपए मिलेगा। अगर आपने एक सौ बीस का इशू किया है, एक सौ बीस परसेंटेज डिबेंचर में मैंने कहा था हमेशा क्या आएगा, फेस वैल्यू, और प्रीमियम कितने रुपए का है, ट्वेंटी रुपीज का। ओके, I hope कि आपको आ रहा होगा समझ।
डिस्काउंट पे इशू करें तो आपको 90 मिला है यहाँ पे, 90, दस रुपए का डिस्काउंट, और डिबेंचर परसेंटेज डिबेंचर में हमेशा क्या आता है, फेस वैल्यू। क्लियर है? तो आपको डिबेंचर इशू की एंट्री समझ में आ गई, पार, प्रीमियम और डिस्काउंट की। तो ये हो गया डिबेंचर इशू की एंट्री। अभी मैं आपको वो बताऊंगा जो एग्जामिनेशन में पक्का आने वाला है, और एंड तक वीडियो को देखना, मैं एंड में आपको सरप्राइज दूंगा एक जो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पे रिडम्पशन की एंट्री। अब डिबेंचर को अगर हम रिडीम करते हैं तो रिडम्पशन हम पार पे भी कर सकते हैं, रिडम्पशन प्रीमियम पे भी। एक बात का ध्यान रखना, debentures कभी भी डिस्काउंट पे रिडीम नहीं होते, या तो वो पार पे रिडीम होगा या तो वो प्रीमियम पे रिडीम होगा। पार का मतलब क्या है कि सौ रुपए अगर आपने पब्लिक से लिया है तो लौटाते वक्त सौ ही लौटा रहे हो। प्रीमियम का मतलब क्या होता है कि आपने पब्लिक से सौ रुपए लिए और लौटाते वक्त आप उनको एक सौ दस रुपए, एक सौ बीस रुपए, एक सौ तीस रुपए लौटा रहे हो, तो ये तो अच्छी बात है। लेकिन अगर आप पब्लिक से बोलो कि हम आपसे सौ रुपए लेंगे और बदले में नब्बे लौटाएंगे आपको पांच साल बाद, कभी भी कोई उधार नहीं देगा, आपको ध्यान रखना। तो रिडम्पशन पार पे होता है, रिडम्पशन प्रीमियम पे होता है, रिडम्पशन डिस्काउंट पे नहीं होता। तो रिडम्पशन की जो एंट्री होती है वो क्या होती है, परसेंटेज डिबेंचर डेबिट। अभी तक आप परसेंटेज डिबेंचर को क्रेडिट देख रहे थे, लेकिन अब ये क्या होगा, डेबिट, क्योंकि ये रिडीम की एंट्री है। जैसे फॉरफीचर में शेयर कैपिटल डेबिट हो जाता है, उसी तरीके से रिडम्पशन में परसेंटेज डिबेंचर डेबिट हो जाता है। तो percentage debenture account debit to debenture holder account और debenture holder account debit to bank account. ये being debentures due, being amount paid to debenture holder. Narration लिखना जरूरी है, फॉर्मेट बनाना जरूरी है, विदाउट नरेशन विदाउट फॉर्मेट कोई भी नहीं लिखेगा। प्लीज आप यहाँ दो लाइन खींच के इस तरीके से डेबिट क्रेडिट और नरेशन इस तरीके से फॉर्मेट आप प्लीज बना लेना, ओके। तो अगर रिडीम पार पे हो रहा है, मैं मानता हूँ सौ का था तो सौ ही ड्यू हो जाएगा और सौ ही पेड हो जाएगा, simple. Percent debenture, debenture holder, debenture holder to bank. अगर रिडीम प्रीमियम पे हो रहा है तो परसेंटेज डिबेंचर जो हो जाएगा डेबिट कितने से, सौ से, क्योंकि मैंने कहा था परसेंटेज डिबेंचर में हमेशा क्या आता है, फेस वैल्यू। इसके अलावा एक चीज और यहाँ पे डेबिट होगी, वो है premium on redemption of debenture debit. कितने से, ट्वेंटी, डिबेंचर होल्डर को एक सौ बीस दे रहे हो, फिर debenture holder to bank one twenty, one twenty, इस तरीके से पेमेंट हो गई। अगर आप पार और प्रीमियम की एंट्री को थोड़ा सा एनालाइज करो तो पार और प्रीमियम दोनों की एंट्री बिल्कुल सेम है। अलग क्या है मैं बताता हूं आपको। अलग ये है कि जब आप पार की एंट्री पास करते हो तो एंट्री होती है percentage debenture to debenture holder, debenture holder to bank. लेकिन प्रीमियम में एक चीज एक्स्ट्रा आती है, अगर इसको छोड़ दो तो आप देखो बिल्कुल सेम है, percentage debenture, debenture holder, debenture holder to bank. Extra क्या है, सिर्फ premium on redemption of debenture. लौटाते वक्त कंपनी पब्लिक को बीस रुपए फालतू लौटा रही है, तो ये घाटा ही तो है, ये कोई फायदा थोड़ी है कंपनी का। इसीलिए क्लासेस कंपनी ने इसको क्या किया है, डेबिट, क्योंकि लौटाते वक्त जो प्रीमियम देते हैं उसको बोलते हैं प्रीमियम रिडम्पशन, वो डेबिट होता है। और अगर हम लेते वक्त जो ले लेते हैं क्लास, वो फायदा है हमारे लिए, वो क्या है आपके लिए, क्रेडिट है। तो यहाँ पे इस तरीके से ये क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा, ओके।
तो रिडम्पशन की एंट्री क्लियर होगी ना पार की और प्रीमियम की। तो इशू किस पे होता है बताओ? इशू तीन कंडीशन पे हो सकता है, पार, प्रीमियम, डिस्काउंट। रिडम्पशन दो ही कंडीशन पे होगा, पार और प्रीमियम। क्लियर है? आप इशू की एंट्री देखो क्या करते हो, मैं आपको समझाता हूँ एक चीज देखो क्लियर करने के लिए। Bank account debit to debenture application, मान लेते हैं पार पे ही हो रहा है सब कुछ, debenture application to percentage debenture. तो अगर आप इस एंट्री को थोड़ा सा एनालाइज करो तो डिबेंचर एप्लीकेशन तो कट गया, तो यहाँ पे बैंक कितने से डेबिट है बताओ जरा, सौ रुपए से, यानी कि बैंक में पैसा आया, और डिबेंचर लायबिलिटी भी कितनी बन गई, सौ रुपए से। अब आप जरा रिडीम की एंट्री को एनालाइज करो। रिडीम की एंट्री क्या करते हो, percentage debenture to debenture holder. Redeem का मतलब क्या होता है, डिबेंचर होल्डर को उनका पैसा लौटा देना, रीपेमेंट कर देना। आपने उधार लिया है तो भाई लौटाओगे भी ना चार पांच साल बाद, और तब तक आप उनको ब्याज भी देते रहोगे। और अगली एंट्री क्या होती है, debenture holder account debit to bank account, ये भी कितना आएगा, hundred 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 hundred. Okay, तो यहाँ पे देखो डिबेंचर होल्डर कैंसिल हो, कैसे कैंसिल हो गया, यहाँ पे क्रेडिट है, यहाँ पे डेबिट है, आपको पता है डेबिट क्रेडिट कैंसिल हो जाता है। तो बचा क्या, bank credit percentage debenture debit. अगर आप इशू की एंट्री में देखो तो bank debit percentage debenture credit, अगर आप रिडम्पशन की एंट्री में देखो तो bank credit percentage debenture debit, यानी ये इशू के वक्त पैसा आया, रिडम्पशन के वक्त पैसा चला गया, इशू के वक्त लायबिलिटी बन गई, रिडीम के वक्त लायबिलिटी खत्म हो गई। क्लियर हो गया ना क्लास, इशू और रिडम्पशन की पूरी की पूरी एंट्री। तो कॉपी में इसको फटाफट, अगर आप नहीं लिख पा रहे आप स्क्रीनशॉट ले लो इसका, मैं आपको दिखा देता हूँ पूरा पेज आपका स्क्रीनशॉट ले लो। ये इशू और रिडम्पशन की एंट्री, ये पूरा का पूरा मैंने दिखा दिया पेज आपको, फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लो। बस आपको पीडीएफ की जरूरत नहीं, कोई स्क्रीनशॉट ले लो इसको, कॉपी में लिख जरूर लेना कॉपी में इसको, ठीक है। अब सर हमने एंट्री तो पास कर ली, अब मैं आपको एक नोट लिखवाने जा रहा हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन उससे पहले कुछ बेसिक क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे पहले कोई एग्जांपल नंबर वन बनाएंगे। मैंने आपको छह एग्जांपल टोटल दिए हुए हैं, तो छह के छह एग्जांपल अगर आप बना लोगे तो ये टॉपिक पूरा खत्म, आपको थ्री टू फोर मार्क्स मिल जाएंगे पूरा का पूरा। अगर आपको समझ में आ रहा है प्लीज लाइक लाइक दबा दो फटाफट, अगर आपको समझ में आ रहा है अच्छे से तो, अदरवाइज आप एंड तक वेट करो, आपको समझ में आ जाएगा। ओके चलो स्टार्ट करते हैं। तो मैंने आपको इशू की और रिडम्पशन की पूरी एंट्री क्लियर करा दी। इशू की एंट्री अलग होती है, रिडम्पशन की एंट्री अलग होती है। बिना देखे कॉपी में एक बार लिख जरूर लेना ताकि आपको अच्छे से लर्न हो जाए। ओके, ज्यादा सोचना नहीं, टाइम बहुत है अपने पास, मैं सारा कुछ करा दूंगा आपको, बस आपने सोचना नहीं है। पहला पॉइंट चेक करते हैं। एक्स लिमिटेड ने इशू किया है पांच हजार डिबेंचर। कितने डिबेंचर इशू किए हैं? पांच हजार डिबेंचर। ये जो एट परसेंट होता है ये कुछ नहीं होता, इंटरेस्ट रेट होता है। जिनसे आपने उधार लिया है ना उनको इंटरेस्ट जो दोगे वो सालाना आठ परसेंट होगा। इसको कूपन रेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कूपन रेट। तो ये पांच हजार डिबेंचर इशू कर रहे हो, एक डिबेंचर सौ का है और इशू किस पे हो रहा है? पार पे। रिडीम भी किस पे हो रहा है? पार पे। तो आप मुझे इशू की एंट्री बता दो। पहले आप डिबेंचर इशू करोगे तो पहले एंट्री बताओ क्या करते हो इशू करने की एंट्री। इशू करने की एंट्री होगी bank account debit to debenture application account. Okay, कितने डिबेंचर बताओ? पांच हजार। एक ही कीमत कितनी है बताओ? सौ। तो पांच हजार इंटू सौ अमाउंट कितना बनेगा? पांच लाख का अमाउंट बनेगा। अगली एंट्री हम पास करते हैं, debenture application account debit to percentage debenture. ये अमाउंट कितना आ गया?
पांच लाख पांच लाख। पेपर में ध्यान रखना, एंट्री इशू की पूछेगा आपको तो इशू की ही पास करना, रिडीम की पूछेगा तो रिडीम की ही पास करना। ऐसा मत करना कि दोनों पास कर दो बिना मतलब टाइम वेस्ट हो। आप देखना, pass the necessary journal entry for issue और फॉर रिडम्पशन, क्या लिखा है, अगर इशू लिखा है तो इशू का, रिडम्पशन लिखा है तो रिडम्पशन का। ये तो इशू की एंट्री हो गई। देखो मेरे पास स्पेस कम है, मैं फॉर्मेट नहीं बना रहा, बट एग्जामिनेशन में जल का फॉर्मेट बनाना जरूरी है, नरेशन लिखना जरूरी है। रिडम्पशन की एंट्री क्या करते हो, percentage debenture account debit to debenture holder. Redemption किस पे हो रहा है, पार पे, और अगली entry debenture holder account debit to bank. तो पांच हजार इंटू सौ कितना बनेगा, ये पांच लाख, ये हो गया पांच लाख, ओके पांच लाख और ये हो गया पांच लाख, ठीक है। तो ये फर्स्ट केस में इशू की एंट्री हो गई, ये रिडम्पशन की एंट्री हो गई। क्वेश्चन जो मांगेगा कर देना, नरेशन के साथ एंट्री पास कर देना, ओके। अब हम इसके सेकंड केस पे आते हैं। सेकंड केस क्या लिखा है, सेम है क्वेश्चन, लेकिन अभी जो डिबेंचर इशू हो रहा है वो किस पे इशू हो रहा है, प्रीमियम पे, और रिडीम किस पे हो रहा है, पार पे। अब यहाँ पे प्रीमियम का परसेंटेज है क्वेश्चन में, यहाँ पे लिखा नहीं है मैंने, मैं लिख देता हूँ टेन परसेंट, डिस्काउंट भी कितना है टेन परसेंट। तो इशू भी हो रहा है टेन परसेंट प्रीमियम पे और रिडीम किस पे हो रहा है, पार पे। देखो रिडीम अगर पार पे हो रहा है तो रिडीम की एंट्री, देखो ये तो पहले लिख लेना, मैं यहीं पे चेंजेस करूंगा। अगर रिडीम पार पे हो रहा है तो रिडीम की जो एंट्री होगी वो बिल्कुल सेम होगी, percentage debenture to debenture holder, debenture holder to bank. लेकिन जो इशू की एंट्री होगी वो प्रीमियम पे है तो वो चेंज हो जाएगा। देखो मैं क्या चेंज करूं, अच्छे से समझना। देखो मैं चेंज क्या कर रहा हूं, ये जो अमाउंट है इसको चेंज करेंगे पहले, अमाउंट तो सेम नहीं आएगा, अलग आएगा, ओके। अब देखो इशू अगर प्रीमियम पे हो रहा है तो प्रीमियम कितने रुपए का है बताओ जरा, दस परसेंट का, यानी कि दस रुपए का। तो किस पे इशू हो रहा है, एक सौ दस पे। तो आपको पैसा जो मिलेगा वो पांच हजार इंटू एक सौ दस मिलेगा, तो ये बनेगा पांच लाख पचास हजार, पांच लाख पचास हजार। अब प्रीमियम में एसपीआर होता है क्रेडिट, तो आप लिख दोगे debenture application account debit to percent debenture to SPR, क्योंकि प्रीमियम क्रेडिट होता है। प्रीमियम कितने रुपए का, दस रुपए का, फेस वैल्यू कितने की है, सौ की, और डिबेंचर कितने हैं, पांच हजार। तो यहाँ पे तो पांच लाख पचास हजार ही आना है, क्योंकि पांच हजार डिबेंचर है और पैसे कितने मिलेंगे आपको एक सौ दस, लेकिन आपकी फेस वैल्यू कितनी है पांच लाख और प्रीमियम कितना है पचास हजार। ये कैसा आया, पांच हजार इंटू दस पचास हजार, सॉरी five thousand into hundred five lakh और five thousand into ten fifty thousand. तो ये होगी इशू की एंट्री। अगर इशू प्रीमियम पे हो रहा है तो रिडीम अगर पार पे हो रहा है तो रिडीम की एंट्री बिल्कुल सेम होगी। क्लियर है यहाँ तक? अब आते हैं जरा इसको लिख लेना आप लोग, यहाँ पे मैं पॉज कर दे रहा हूँ, आप देख लो, लिख लो इसको, स्क्रीनशॉट ले लो अदरवाइज। थर्ड केस, इशू किस पे हो रहा है बताओ जरा, डिस्काउंट पे, और रिडीम किस पे हो रहा है, पार पे। देखो रिडीम अगर पार पे हो रहा है तो रिडीम की एंट्री तो बिल्कुल सेम होगी जो ये एंट्री हुई है, और अगर इशू हो रहा है डिस्काउंट पे तो इशू की एंट्री में चेंजेस आएगा। समझ लेना अच्छे से कि क्या क्या चेंजेस आता है। एंट्री वही रहेगी जो सेम होती थी, बस प्रीमियम क्रेडिट और डिस्काउंट डेबिट, एंट्री जो होती है वो बिल्कुल सेम होती है, ठीक है। तो आप जरा फटाफट बता दो कि एंट्री क्या पास करते हो आप, इशू की एंट्री क्या पास करते हो, bank account debit to debenture application account, और अगली entry debenture application account debit discount on issue of debenture account debit to percentage debenture. तो अभी डिबेंचर इशू हो रहा है 90 में, 90 का मतलब होता है 100 माइनस 10, और आपको 90 का अमाउंट मिलेगा और डिबेंचर कितने आपके पास 5000, तो 5000 इंटू 90 ये बनेगा 4,50,000। तो आपको पैसे मिल गए 4,50,000, 4,50,000। लेकिन डिस्काउंट कितने का है वो है 10 रुपए का, और डिबेंचर कितने हैं 5000, तो 5000 इंटू 10 कितना आएगा 50,000, और टोटल अमाउंट जो परसेंटेज डिबेंचर में आएगा वो कितना आएगा 5 लाख। सॉरी, होप कि आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा डिबेंचर इशू की एंट्री और डिबेंचर रिडीम की। अगर आपको समझ नहीं आया तो पक्की बात है आपने नोटबुक नहीं खोला होगा, बिना कॉपी में लिखे आप कर रहे हो, तो प्लीज आप कॉपी में लिख के जरूर करो एक बार को वीडियो फिर से देखिए, अगर आपने नहीं किया तो आपको पक्का समझ आएगा, कोई मतलब ही नहीं समझ आने का। और यही क्वेश्चन एग्जामिनेशन में देखेगा, मैं कोई इजी क्वेश्चन पुट अप नहीं कर रहा, यही बोर्ड के लेवल का जो पास क्वेश्चन है, फिगर अलग हो सकता है बट रहता यही है। ओके, तो मैंने आपको बता दिया यहाँ पे तीन, लास्ट के तीन जो मैं एग्जाम्पल कराने जा रहा हूँ उसको जरूर कर लेना कि ये पेपर में उसी से आता है, इससे बहुत कम चांस है आने का। अब देखो एंट्री वगैरह सब कुछ सेम रहेगा लेकिन अलग कुछ नहीं है, देखते जाओ बस आप। यहाँ पे लिखा है कि डिबेंचर ऑफ रुपीज 40,000, यहाँ पे गलती स्टूडेंट्स कर देते हैं। अगर ये रुपीज 40,000 लिखा हुआ है इसका मतलब ये डिबेंचर्स का अमाउंट है टोटल। अगर ये 40,000 रुपए है और डिबेंचर कितने का होता है 100 का, फेस वैल्यू से ही आप डिवाइड दोगे तो आपको डिबेंचर पता पड़ जाएगा कंपनी कितने डिबेंचर इशू कर रही है, 400 debenture, 400 debenture issue by the company of rupees 100 each, that amount will be rupees 40,000। और ये इशू किस पे हो रहा है, पार पे, रिडीम किस पे हो रहा है, प्रीमियम पे। अब यहाँ पे आपको एक नोट लिखना है, तो फटाफट आप निकाल लो नोटबुक और एग्जामिनेशन में मुझसे यहाँ पे लिख के ले लो कि पेपर में यही आएगा। अगर रिडीम हो रहा है प्रीमियम पे, ध्यान से सुनना, अगर debentures रिडीम हो रहा है प्रीमियम पे, इफ रिडीम एट प्रीमियम, सुन लो अच्छे से ताकि बार बार पूछो ना यहाँ पे, अगर प्रीमियम पे रिडीम हो रहा है तो इशू चाहे पार पे हो रहा हो, चाहे प्रीमियम पे हो रहा हो, चाहे डिस्काउंट पे हो रहा हो, यानी कि पार प्रीमियम डिस्काउंट इशू किसी पे भी हो रहा सही, अगर रिडीम प्रीमियम पे हो रहा है तो उसका इंपैक्ट क्या आएगा, इशू की एंट्री में उसका इंपैक्ट आएगा। ध्यान रखना, अगर डिबेंचर प्रीमियम पे रिडीम हो रहा है तो उसका असर कहां दिखेगा, इशू के डिस्काउंट पे। यही आपसे एग्जाम में पूछता है, आपको इशू की एंट्री देता है और रिडम्पशन के बारे में इंफॉर्मेशन बोलता है, पूछता है कि इशू की एंट्री क्या होगी। इशू की इंफॉर्मेशन है, रिडम्पशन की इंफॉर्मेशन है, बट आप रिडीम की एंट्री पास नहीं करोगे, आप करोगे इशू की एंट्री। क्यों? क्योंकि रिडम्पशन का असर इशू पे आता है। Loss on issue of debenture क्या होता है, डेबिट।
और premium on redemption of debenture क्या होता है, credit. Loss on issue of debenture debit होगा और premium on premium on issue of debenture क्या होगा, premium on redemption of debenture credit होगा। ये इशू की एंट्री में आएगा। जो अमाउंट इसके अंदर आएगा वो अमाउंट उतना ही होगा जितना रिडम्पशन पे क्या हो रहा है, प्रीमियम हो रहा है। मैं आपको अभी समझा देता हूँ अच्छे से। हम ऊपर चलते हैं एक बार। अभी हम लोगों ने यहाँ पे इशू की एंट्री पास की थी, आप चेक करो, हम लोगों ने यहाँ पे इशू की एंट्री अभी पास की। तो आप मुझे बताओ इशू की एंट्री एप्लीकेशन की क्या होती है, फिर से रिवीजन करते हैं। Bank account debit to debenture application account, debenture application account debit to percentage debenture account. लेकिन अगर यही इशू, यही इशू क्लास किस पे हो रहा होगा, अगर यही इशू हो रहा है किसी पे भी सही, पार पे, प्रीमियम पे, डिस्काउंट पे, बट अगर रिडीम प्रीमियम पे हो रहा है, ध्यान रखना इशू से मुझे मतलब नहीं है, अगर रिडीम प्रीमियम पे हो रहा है तो मुझे डेबिट में यहां रखना है क्या, loss on issue of debenture debit, और क्रेडिट में क्या रखना है, to premium on redemption of debenture. Okay, issue की एंट्री मैंने अलग ही पास कर रखी है, उससे कोई छेड़छाड़ नहीं करना, बस इशू की एंट्री में एक लाइन ऊपर छोड़ देना, एक लाइन नीचे, कब, जब रिडम्पशन प्रीमियम पे हो रहा हो। इशू से मतलब नहीं है पार प्रीमियम डिस्काउंट, बार बार सुन लो, बस अगर रिडीम प्रीमियम पे है तो आएगा ही आएगा लॉस ऑन इशू और प्रीमियम रिडम्पशन। अमाउंट कितना आएगा, रिडम्पशन पे कितना प्रीमियम है, रिडम्पशन पे अगर दस रुपए प्रीमियम है दस आएगा, रिडम्पशन पे बीस रुपए प्रीमियम है तो बीस आएगा, मतलब रिडम्पशन पे जितना प्रीमियम होता है उतना यहाँ डेबिट उतना ही क्रेडिट होगा। चलो अगला, अगर इशू प्रीमियम पे हो रहा है तो bank to debenture application, debenture application account debit two percent debenture to SPR. लेकिन अगर रिडम्पशन हो रहा है किस पे, प्रीमियम पे, अगर रिडम्पशन प्रीमियम पे हो रहा है, इशू किसी पे भी हो रहा है सही, यहाँ पे क्या आएगा, loss on issue of debenture debit to premium on redemption of debenture, to premium on redemption of debenture. Okay, यहाँ कितना अमाउंट आएगा, दस अमाउंट, दस अमाउंट, यानी कि इशू की ड्यू की एंट्री में ध्यान रखना, कौन सी एंट्री में, ड्यू की एंट्री, बैंक वाले में नहीं, ड्यू की एंट्री में ऊपर ही डेबिट हो जाएगा, नीचे क्रेडिट हो जाएगा। अभी हम इसकी बात करते हैं, यहाँ पे क्या करेंगे, रिडम्पशन की एंट्री ये हो रखी, ये इशू की एंट्री हो रखी है, bank account debit to debenture application, debenture application account debit, discount on issue of debenture account debit, two percentage debenture. तो यहाँ पे भी क्या कर दोगे आप, loss on issue of debenture debit दस रुपए और नीचे ही आ जाएगा to premium on redemption of debenture दस। तो यानी लॉस भी डेबिट होगा और प्रीमियम जो होगा वो क्या होगा, क्रेडिट होगा। तो loss on issue debit, premium redemption credit. Clear है यहाँ तक? तो अगर रिडम्पशन प्रीमियम पे हो रहा हो तो हम इस तरीके से इशू के एंट्री में उसका इंपैक्ट दिखा देते हैं। क्लियर है यहाँ तक? अब हम लास्ट के तीन क्वेश्चन जो है वो बना लेते हैं अच्छे से और इसे खत्म करते हैं वीडियो को। और एग्जामिनेशन में ध्यान रखना, इशू किसी पे भी हो रहा सही, अगर रिडीम प्रीमियम पे हो रहा है तो loss on issue of debenture आएगा। तो अभी यहाँ पे केस, ये जो फोर्थ केस है उसमें डिबेंचर कितने के हैं बताओ जरा, चार सौ debentures हैं। कितने के debentures हैं, चार सौ debentures हैं, सौ का एक अमाउंट कितना है, चालीस हजार। ओके, तो हम इसमें इशू की और रिडीम किस पर हो रहा है, प्रीमियम, और प्रीमियम यहाँ पे रुपीज टेन है, टेन रुपीज मान लो या टेन परसेंट मान लो, वो दस ही आएगा सौ का। ओके, पेपर में अगर ये फेस वैल्यू बीस हो तो इसका दस परसेंट, दो सौ हो तो इसका दस परसेंट कितना बनेगा, बीस रुपए। ध्यान रखना फेस वैल्यू का परसेंटेज निकालना होता है, बट यहाँ पे हर जगह अगर रुपीज टेन ही लिखा हुआ है तो हमें उसको करने की कोई जरूरत नहीं है, ऑलरेडी रुपीज टेन दिया हुआ है। तो अब मैं यहाँ पे एंट्री पास कर रहा हूँ, देखो आप अच्छे से।
इशू हो रहा है किस पे, 100 पे, रिडीम किस पे हो रहा है, 110 पे, 110 पे 100 प्लस 10। तो रिडीम की एंट्री क्या होती है, percentage debenture account debit, premium on redemption account debit to debenture holder account. और अगली एंट्री जो होगी वो होगी debenture holder account debit to bank account, debenture holder account debit to bank account. अभी कितने डिबेंचर है जरा मुझे यहाँ बता दो। यहाँ पे डिबेंचर्स आपके पास हैं, यहाँ ये चेक कर लो, 400 डिबेंचर्स है। पहले रुपीस को कन्वर्ट कर लेना, ओके। तो 400 डिबेंचर्स हैं, तो 400 आपको पता ना परसेंटेज में कितना आता है, फेस वैल्यू, और प्रीमियम कितने का है यहाँ पे, 10 रुपए का, और डिबेंचर होल्डर को कितना दोगे, 110, तो यहाँ पे आएगा कितना, 40,000, यहाँ पे 4,000, डिबेंचर होल्डर को कितना देना, 44। पेपर में नरेशन और एंट्रीज, एंट्रीज पे नरेशन और फॉर्मेट प्लीज बना लेना। ये हो गया रिडम्पशन की एंट्री। अब ये जो प्रीमियम ऑन रिडम्पशन यहाँ पे दिख रहा है आपको, इसका असर इश्यू की एंट्री में आएगा। ये जो प्रीमियम रिडम्पशन दिख रहा है इसको हम लोग यहाँ पे इश्यू की एंट्री में इसका असर आएगा, ठीक है। यही है कि रिडम्पशन प्रीमियम पे हो रहा है तो इश्यू पे उसका आपको दिखाना इंपैक्ट। तो इश्यू की एंट्री बता दो मुझे, इश्यू पार पे जब एंट्री पास करते हैं तो इश्यू की एंट्री क्या पास करते हैं। पहली एंट्री क्या होती है इश्यू की, bank account debit to debenture application account. Issue किस पे हो रहा है, पार पे। ध्यान रखना इशू अगर पार पे हो रहा है तो हमें इसको देखना है, रिडम्पशन को कुछ नहीं देखना। इशू करते वक्त इशू के टर्म्स एंड कंडीशन देखनी है, रिडम्पशन करते वक्त रिडम्पशन की टर्म्स एंड कंडीशन लिखनी है। और कितने डिबेंचर है, 400, तो ये आएगा 40,000, ये आएगा 40,000। अगली एंट्री जो होगी वो क्या होगी, डिबेंचर एप्लीकेशन अकाउंट डेबिट, ये आएगा 40,000, टू परसेंटेज डिबेंचर, ये आएगा कितना, 40,000, ओके। लेकिन अगर रिडीम प्रीमियम पे हो रहा है तो यहाँ पे हमें एक काम करना पड़ेगा, loss on issue of debenture को डेबिट करना है और to premium on redemption of debenture को क्रेडिट करना है। ये अमाउंट 4000 है, कहां से आया, रिडम्पशन पे देखो यहाँ कितना प्रीमियम है, 4000 का, तो वही इशू की एंट्री में डेबिट होगा, वही इशू की एंट्री में क्रेडिट भी होगा ड्यू की एंट्री में। क्यों होता है, क्योंकि हम लॉस को बुक कर लेते हैं। अगर फ्यूचर में हमें लॉस होने वाला है तो हम उसे आज से ही बुक कर लेंगे, इसीलिए हम ऐसा करते हैं। क्लियर है यहाँ तक? तो ये हो गया इशू पार रिडीम प्रीमियम। अब अगर तो दूसरा केस देखें तो इसमें लिख रहा है कि इशू भी प्रीमियम पे है, वही दस रुपए प्रीमियम, और रिडीम किस पे है, रिडीम भी प्रीमियम पे है। तो देखो इशू की एंट्री में चेंज आएगा, रिडीम की एंट्री तो सेम ही है ना। रिडीम दस रुपए प्रीमियम पहले भी था, रिडीम दस रुपए प्रीमियम अभी भी है, तो रिडीम की एंट्री सेम है, बस इशू की एंट्री में चेंज आएगा। तो मैं इशू की एंट्री में चेंज कर रहा हूँ, जरा फटाफट आप इशू की एंट्री देखते चले जाओ किस तरीके से होगी। आप मुझे बताओ इशू की एंट्री क्या होती है, पहली एंट्री बता दो फटाफट क्या होती है। पहली एंट्री होती है, अभी इशू किस पे वो 110 पे, मतलब 100 प्लस 10, तो आपने इसी को देखना है, आपने कंडीशन यही देखनी है इशू की। तो bank account debit to debenture application account, कितने डिबेंचर हैं 400, और एक की कीमत कितनी कितनी है 110, तो आपको मिलेगा 44,000 रुपीज। और अगली एंट्री जो पास होगी वो होगी debenture application account debit to percentage debenture to SPR, security premium reserve. Paper में पूरा लिखना आप, ठीक है। 44 आएगा, परसेंटेज में कितना आएगा 40, प्रीमियम है देखो यहाँ पे फेस वैल्यू आता है और यहाँ पे आएगा प्रीमियम। 400 debentures हैं तो 400 हंड्रेड इंटू हंड्रेड ये आएगा forty thousand, four hundred ten कितना आएगा फोर थाउजेंड। ओके, लेकिन अगर रिडम्पशन प्रीमियम पे हो रहा है तो ऊपर क्या लिखना पड़ेगा, loss on issue of debenture. इसको अलग ही रखना, कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। रिडम्पशन पे जितना प्रीमियम है उसको ऊपर भी लिख देना है, उसको नीचे भी लिख देना है, खत्म। और रिडम्पशन पे प्रीमियम कितना है देखो जरा यहाँ पे चार हजार का, वही ऊपर आ जाएगा चार हजार, वही नीचे आ जाएगा आपका, देखो टैली हो जाएगा, डेबिट आपका ये हो गया और क्रेडिट आपका ये हो गया, फोर्टी एट थाउजेंड दोनों बराबर है। क्लियर है यहाँ तक? तो ये हो गया डिबेंचर जब इशू हो रहा हो प्रीमियम पे और रिडीम किस पे हो रहा हो, प्रीमियम पे, तो रिडम्पशन की एंट्री तो ये हो गई, इशू की एंट्री ये हो गई। क्लियर है? अब लास्ट केस जो है इसमें डिबेंचर इशू किस पे हो रहा है, डिस्काउंट पे रिडीम प्रीमियम। मैंने कहा था इशू पार पे हो रहा हो, चाहे प्रीमियम पे हो रहा हो, चाहे डिस्काउंट पे हो रहा हो, अगर रिडीम प्रीमियम पे हो रहा है तो हम उसका असर दिखाएंगे जरूर। ओके, अब हम फिर से एंट्री पास करते हैं। अभी रिडम्पशन की तो सेम यही एंट्री पास होगी जो हुई है, हम इशू की एंट्री पास करते हैं जो इशू डिस्काउंट पे हो रहा है, नाइनटी में हो रहा है मतलब हंड्रेड माइनस टेन, तो इशू की जो एंट्री होगी वो पूछेगा एग्जामिनेशन में, तो इशू की ही एंट्री पास करना। तो bank account debit to debenture application account, चार सौ debentures हैं, नाइन्टी का एक है तो आपको कितना पैसा मिलेगा, three lakh sixty thousand. Okay, और अगली एंट्री जो होगी वो होगी debenture application account debit two percent, debenture application account debit, और यहाँ पे डिस्काउंट भी है इशू पे, तो discount on issue debit two percentage debenture account. देखो मैं रिडम्पशन पे जो प्रीमियम उसको अभी लेके नहीं आ रहा, पहले मैं यही एंट्री पास करूंगा। और ये दस रुपए का डिस्काउंट है यहाँ पे, चार सौ debentures हैं तो ये बनेगा कितना बोलो, चालीस हजार, सॉरी चार हजार, और ये छत्तीस बनेगा, थ्री सिक्सटी नहीं बनेगा सॉरी, तो ये थर्टी सिक्स थाउजेंड बनेगा और ये आ जाएगा आपका कितना, फोर्टी थाउजेंड। अब रिडम्पशन पे जो प्रीमियम है उसको हम लोग यहाँ किस नाम से दिखाते हैं, loss on issue of debenture debit four thousand, और नीचे आ जाएगा to premium on redemption debit, sorry debit नहीं क्रेडिट है, और ये अमाउंट कितना आएगा फोर थाउजेंड। ओके, तो ये देखो मैच हो गया ना, तो ये आ, आपका यहाँ पे आपका देखो ये हो गया कितना फोर्टी फोर, और नीचे भी कितना आ गया ये फोर्टी फोर थाउजेंड, तो ये मैच हो गया। होप कि आपको समझ आया होगा, पूरा का पूरा issue of debenture की एंट्री मैंने समझा दी है। और <clears throat> last में मैं आपको बोलूंगा कि आपका जो पाँच तारीख को आपका एग्जाम है, जो चार तारीख को क्लास रात को दस बजे मैं लाइव आपसे बात करूंगा। आपको जो भी दिक्कत परेशानी होगी आप मुझसे लाइव में चैट कर सकते हो, जो भी परेशानी होगी मैं लाइव आपको ले आऊंगा यहाँ पे। तो ये चार तारीख को होगा रात को दस बजे, ठीक है। तो आप ध्यान रखना, चार तारीख को दस बजे आपको जो भी दिक्कत परेशानी हो लाइव हम लोग बात करेंगे, एक घंटा स्ट्रेस रिलीज करेंगे, तो आपको जो भी प्रॉब्लम परेशानी होगी वहां पर डिस्कस कर सकते हो। उम्मीद है आपको ये पूरा टॉपिक समझ में आया होगा। नोटबुक लेके अगर आप बैठे हो, आपने सारी एंट्री लिखी है तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। एग्जामिनेशन में मैं बार बार रिपीट करता हूँ, इशू किसी पे भी हो रहा सही, अगर रिडीम प्रीमियम पे है तो इशू की एंट्री में loss on issue of debenture आएगा ही आएगा, और इशू और रिडम्पशन की एंट्री प्लीज, प्लीज अच्छे से याद कर लेना। और आपको अच्छा लगा हो प्लीज लाइक करना, शेयर करना अपने सारे दोस्तों के साथ। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग एक नई चीज सीखेंगे और कंटिन्यू करेंगे तभी। Thank you, bye bye.